बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज बनाएंगे गुजराती रेसिपी खांडवी। आज बिल्कुल परफेक्ट मेजर और आसान तरीके से खांडवी बनाना सीखेंगे। और साथ ही जिन्हें खांडवी स्प्रेड करने में परेशानी होती है मगर खांडवी खाना पसंद है उनके लिए एक सिंपल सोल्यूशन भी लाए हैं। जी हाँ, इसी बैटर से खांडवी बाइट्स भी बनाएंगे। बस एक कप बेसन से इतने सारे खांडवी बन जाते हैं। बहुत ही सॉफ्ट टेस्टी मज़ेदार खांडवी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कप बेसन को छान लेंगे। ऐसा करने से बैटर बिल्कुल स्मूथ और लम्प्स फ्री बनता है। अब मिक्सी का बड़ा वाला पॉट लिया, उसमें एक कप दही ऐड किया। ये डेयरी का फुल फैट दही है। साथ ही ऐड किया एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च कट करके। एक चौथाई टीस्पून हल्दी और वन टीस्पून नमक ऐड किया और छान के रखा हुआ बेसन ऐड किया। सबको अच्छी तरह मिक्स होने तक ग्राइंड किया। ये स्मूथ मिक्सचर रेडी है। अब इसमें ऐड करें वन एंड हाफ कप पानी। सारा मेजर हमने एक ही कप से किया है। आप भी कोई एक कटोरी या ग्लास सेट कर ले। एक कप बेसन के लिए ढाई गुना लिक्विड की ज़रूरत होगी। हमने एक कप दही, डेढ़ कप नॉर्मल टेम्परेचर का पानी ऐड किया है। आप दही की जगह ढाई कप खट्टी चास यानी बटर मिल्क ऐड कर सकते हैं। अब एक बड़ी सी कढ़ाई ले। पहले गैस ऑन ना करे, पहले ये मिक्सचर को छान लेंगे। देखिए ये अदरक मिर्च का रेशा है वो अलग हो गया और जायका बेसन में आ गया। हमने हाफ टीस्पून नींबू फूल ऐड किए हैं। इसी स्टेज पर नमक भी चेक करें। अब गैस ऑन करें और slow flame पर चलाते रहे। ना बॉटम में चिपकने देना है और ना साइड में। लगातार धीरे धीरे चलाते रहे। दही खट्टा होना चाहिए। अगर दही खट्टा ना हो तो टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा लेमन जूस या नींबू के फूल ऐड करें। दो से तीन मिनट्स बाद ये ऐसा गाढ़ा होने लगता है। बस चलाते हुए कोई लम नजर आए तो स्मूथ करते जाना है।
चलाते हुए टोटल आठ से नौ मिनट्स हो गए हैं और अब ये बिल्कुल सही स्टेज पर आया है। बैटर बहुत अच्छी तरह कुक हुआ है, ना चिपका है और ना ही जला है। देखें, बैटर इतना थिक हो के फ़ौरन स्पैचुला से गिरे नहीं, थोड़े टाइम से गिरे। अब ये स्प्रेड करने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए अब प्लेट्स पर स्प्रेड कर लेते हैं। प्लेट्स पर ऑयल बिल्कुल ना लगाए वरना बैटर अच्छी तरह से स्प्रेड नहीं होगा। ये काम जल्दी जल्दी करना है वरना कढ़ाई में जो बैटर है वो वहीं पर जम जाएगा। अगर बड़ा किचन प्लेटफॉर्म हो तो प्लेटफॉर्म क्लीन करके उसी पर फैला दे। अगर आप पहली बार ट्राई कर रहे हैं तो हाफ कप बेसन से ट्राई करें। सारे Ingredients आधी क्वांटिटी में ले। हाफ कप से भी बहुत सारे खांडवी बन जाते हैं। कुछ बैटर हमने ग्रीस किए हुए कंटेनर में सेट किया। टोटल चार बड़ी प्लेट्स पर स्प्रेड किया। ये बस फाइव मिनट्स में ही सेट हो जाता है। ज़्यादा देर ना करे, जल्दी से कट करे और रोल करे। वीडियो को यहाँ तक देख ही लिया है और रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। सॉफ्ट सॉफ्ट khandvi bites भी रेडी है। चलिए तड़का डटे हैं। तड़के के लिए हमने लिया है थोड़ा सा ऑयल, राय, हरी मिर्च और कड़ी पत्ता शामिल करें। लास्ट में थोड़े से सफ़ेद तिल ऐड करें और तड़का दे। हल्के हाथ से मिक्स करें। बहुत ही ज़बरदस्त खांडवी तैयार है। लास्ट में कढ़ाई की हालत कुछ ऐसी हो जाती है जो कि नॉर्मल है।
रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को अपने कॉन्टैक्ट्स में ज़रूर शेयर करें। शुक्रिया। Jazakallahu khair.